जब तक हम भारतीयों की पूंछ में आग ना लगाई जाए, हमारी आंखें नहीं खुलती। ये बात आज एक बार फिर से हमने खुद साबित कर दी है। कैसे? आप खुद अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए। भारतीय वायुसेना के जो उप प्रमुख हैं एपी सिंह जी, इन्होंने खुद दिल्ली में आकर ये बात सबके सामने कह दी है कि आत्मनिर्भर अभियान हम चला रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन आत्मनिर्भर के भरोसे हम राष्ट्र की सुरक्षा को दांव पर नहीं लगा सकते और हम इस समय ऐसा ही कर रहे हैं। और यकीन मानिए ये बयान बहुत ही ज़्यादा सीरियस और चिंताजनक है, क्योंकि वायुसेना को खुलकर देश नहीं दुनिया के सामने आकर ये कहना पड़ रहा है कि हमें हथियारों की ज़रूरत है और आत्मनिर्भर अभियान को बहाना बनाकर राष्ट्र की सुरक्षा को दांव पर लगाया जा रहा है। और अगर ऐसा नहीं है तो आप मुझे खुद बताइए कि 2008 में भारतीय वायुसेना के लिए 180 लड़ाकू विमान खरीदे जाने थे। उस समय हम भयंकर कमी से जूझ रहे थे लड़ाकू विमानों की, इसलिए 180 खरीदने थे। उस समय इनकी कीमत 4 अरब डॉलर आंकी गई थी। लेकिन हुआ क्या, सरकार ने सिर्फ 36 राफेल लड़ाकू विमान फ्रांस से खरीद लिए और कहा कि ये 180 कभी फिर खरीदेंगे। जी हाँ, कहाँ 180 की हमें जरूरत थी, कहाँ हमने खरीदे कितने, 36। उसके बाद सरकार ने क्या किया, इन 180 की संख्या घटाकर 140 कर दी, 140 की घटाकर 114 कर दी। आज की तारीख में हमारी MFRA की ये डील है, इसे 16 साल बीत चुके हैं, आज तक भी हम इस डील को पूरा नहीं कर पाए हैं। और उसके ऊपर जब भी वायुसेना कहती है कि लड़ाकू विमान की जरूरत है तो उन्हें नया बहाना थमा दिया जाता है, जैसे कि तेजस का मार्क 2 आएगा, दूसरा वेरिएंट, उससे काम चलाना, या फिर 8-9 साल के बाद एमका तो बन ही जाएगा, उससे काम चला लेना। लेकिन वायुसेना क्या कहती है, जो एमका आएगा या फिर उसके पहले जो तेजस का मार्क 2 वेरिएंट आएगा, उसे जोड़कर ही तो हमें 150 लड़ाकू विमान की कमी पड़ रही है। अगर हम उन्हें नहीं जोड़ें तो फिर तो कमी 250-300 लड़ाकू विमान की है। इसीलिए इन बहानों से तंग आकर वायुसेना ने यह पूरा मामला खुद अपने हाथों में ले लिया है और आक्रामक रुख भी अपनाया है। जहां एक तरफ वायुसेना के उप प्रमुख ने दिल्ली में आकर खुलेआम बयान दिया है, वहीं दूसरी तरफ रिपोर्ट आ रही है डिफेंस सोर्सेज के हवाले से कि वायुसेना अब डिफेंस मिनिस्ट्री के ऊपर प्रेशर बना रही है और उन्हें कह रही है कि एटलीस्ट इस डील का जो Acceptance Of necessity है उसे आप जल्द से जल्द अप्रूव कीजिए, क्योंकि उसके अप्रूवल के बाद ही जो तमाम लड़ाकू विमान बनाने वाली कंपनियां हैं दुनिया भर की, वो इस डील पर आगे बढ़ पाएंगी। वो देखेंगे कि किस प्रकार की बिड डालनी है, फिर उन बिड को यहाँ पर फाइनलाइज किया जाएगा और एक लड़ाकू विमान प्राइस और उसकी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से चुन लिया जाएगा। साथ ही इस Acceptance Of necessity के बिना आप फंड भी जारी नहीं करवा सकते फाइनेंस मिनिस्ट्री से, यानी कि ये सबसे बड़ा रोड़ा है इस डील को कंप्लीट करने का। और इसलिए वायुसेना Acceptance Of necessity पर सबसे आक्रामक रुख अपना चुकी है और इसे अप्रूव करवा कर ही मानेगी। लेकिन आपको एक हैरान करने वाली बात बता दूं कि अगर हमारी सरकारें ढीली ना होती और 2008 में ही ये डील हो जाती तो उस समय 180 लड़ाकू विमानों का खर्चा आता चार से लेकर पाँच अरब डॉलर। अब 2024 में ये डील होगी तो पता है अंदाजन कितना खर्चा आएगा? 20 अरब डॉलर, वो भी सिर्फ 114 लड़ाकू विमानों के। यानी कि हमने लड़ाकू विमान की डील डिले करने में अपना ही नुकसान करवाया। हमारे लड़ाकू विमान भी कम होंगे और साथ ही खर्चा दुगने नहीं चौगुने से भी ज्यादा होगा। लेकिन आपको बता दूं, इन 114 लड़ाकू विमान डील से सिर्फ काम नहीं चलेगा, इसके साथ हमें कम से कम दो फ्लीट स्टेल्थ लड़ाकू विमान की भी चाहिए ही होगी, क्योंकि एमका को बनने में अब थोड़ा वक्त जरूर लगेगा, क्योंकि सरकार ने उसकी फंडिंग भी डिले करी है, जल्दी से जल्दी जारी नहीं करी, इस वजह से उसमें भी एक डेढ़ साल का डिले आपको देखने को मिलेगा। और यही कारण है कि चीन को टक्कर देने के लिए हमें या तो एफ थर्टी फाइव या कम से कम सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन में से कोई एक दो स्क्वाड्रन यानी लगभग 36 से 40 लड़ाकू विमान खरीदने पड़ेंगे ही पड़ेंगे, क्योंकि चीन आपके इंतजार में नहीं बैठेगा कि कब आप एमका बनाओगे, कब वायुसेना में शामिल करोगे, तब भारत के साथ लड़ेंगे। इतना हम हाथ बांधकर बैठ जाएंगे नहीं, चीन हाथ बांधकर नहीं बैठेगा, वो अपने हिसाब से रणनीति बनाएगा और जब आप कमजोर होगे सबसे तब आप पर हमला करेगा। इसीलिए जरूरत है कि कम से कम दो स्क्वाड्रन स्टेल्थ लड़ाकू विमानों की फास्ट ट्रैक तरीके से खरीदी जाए, जैसे कि हमने 36 राफेल खरीदे।